ओके सो YouTube पर एक चैनल है नेम्ड manoj dey and उस पर तीन मिलियन सब्सक्राइबर्स है। बट जहां कुछ लोग manoj dey को एक स्कैमर कहते हैं कि वो बस गलत ऐप्स प्रमोट करके, कंट्रोवर्सीज करके एंड क्लिकबेट करके ग्रो हो रहा है, हजारों ऐसे भी लोग हैं जो कि उसे अपना यूट्यूब गुरु मानते हैं। तो पिछले साल से यूट्यूब ग्रोथ पर वीडियोस बनाने के बाद मुझे पता है कि यहाँ पर क्या, कैसे और क्यों काम करता है, तो तुम्हें एग्जैक्टली बताने वाला हूँ is manoj dey a YouTube guru और अ स्कैमर। तो ये video बनाते टाइम ना एक बड़ी फाइन सी लाइन है जिसको I can not afford to miss, and इसीलिए जहां ये video 26 को आने वाली थी इसमें एक्स्ट्रा 2-3 दिन तो लगे ही लगे, एंड उसके बाद मैंने जो सब रिकॉर्ड करा था वो भी लाइक अल्ट्रा वाइड में रिकॉर्ड हुआ तो दिक्कत हो गई, इसलिए video लेट भी हो गई। Because अगर मैंने मनोज भाई की ज्यादा तारीफ कर दी तो लोग कहेंगे algrow भाई तो, तो बदल गया है। वहीं अगर मैंने उसके नेगेटिव्स के बारे में ज्यादा बात किया तो दुनिया के दो सबसे गंदे लॉजिक्स देने वाले हैं, या तो कि manoj dey के 3 मिलियन सब्सक्राइबर्स और मेरे पास 3.5 लाख, तो मैं उसको क्रिटिसाइज नहीं कर सकता हूँ। भाई ऐसे तो जब तक तुम्हारे 3.5 लाख सब्सक्राइबर्स ना हो जाए तुम्हारा कमेंट भी इनवैलिड होगा, मतलब कुछ भी बेकार लॉजिक है। With all of this said, पहला पॉइंट आता है कि मनोज लिमिट से ज्यादा क्लिकबेट करके अपनी ऑडियंस को झूठे सपने दिखाता है, जैसे कि एक दिन में 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स करवाना हो, 7 दिन में 1000 सब्सक्राइबर्स या उल्टे सीधे ऐप से घंटों में अर्न करवाना। वन, इसको गलत कहने वाले लोग अगर एक बार इस पर क्लिक कर लेते तो उन्हें पता चलता कि manoj dey ने इसमें एक दिन में 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स करने की बात कही ही नहीं है। उल्टा इस video का पॉइंट यही था कि ऐसे वीडियोस गलत होते हैं। टू, तुम कह सकते हो जब एक दिन में 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स हो ही नहीं सकते तो थंबनेल में ऐसा लिखा ही क्यों? एंड इस video का क्या, 7 दिन में 1000 सब्सक्राइबर्स, ये गलत नहीं है क्या? एंड टू your surprise शायद ये गलत नहीं है। एक तरफ I agree it is clickbaity and theoretically Manoj भाई को ऐसा नहीं करना चाहिए, बट प्रैक्टिकली अगर वो ऐसा ना करे तो क्या उनकी वीडियोस पर व्यूज आएंगे? बिल्कुल भी नहीं ब्रो। ये कुछ ऐसा है कि सभी लोगों को पता है कि 7 दिन में 1000 सब्सक्राइबर्स नहीं होने वाले हैं, बट उन्हें ये बात पता होते हुए वो एग्जैक्टली ऐसे ही टाइटल थंबनेल पर क्लिक करेंगे। अब जब क्लिक ही 7 दिन लिखने पर हो रहा है तो manoj dey उसे यूज ना करके अपना नुकसान क्यों करवाए? हाँ, अगर वो video में भी सेम बात बोलता है कि आज मैं तुम्हारे 7 दिन में 1000 सब्सक्राइबर्स करवाने वाला हूं, तो वो लाइक लोगों को थोड़ा बेवकूफ बनाना हो जाता, बट एटलीस्ट इस video में तो ऐसा कुछ भी नहीं था। तो एटलीस्ट इस चीज के लिए तो हम मनोज भाई को गलत नहीं कह सकते, बट डज that mean कि सब कुछ सही है? Of course no. So now let's talk about the negatives. Okay, so the problem with manoj dey is कि वो YouTube tips and growth के बारे में बात तो करता है, बट ज्यादातर इन्फॉर्मेशन या तो काफी सरफेस लेवल होती है या फिर इवन कई बार गलत भी होती है। अभी कोई expose video तो है नहीं कि भाई मैं इसे प्रूफ से भर दूं, but just to prove my point कि most tips are either superficial या फिर गलत होती हैं, मैं तुम्हें थोड़े एग्जाम्पल जरूर देता हूँ। इस video में एग्जैक्टली 2 मिनट 3 सेकंड्स पर मनोज भाई कहते हैं कि सीटीआर के लिए 80 से 90% थंबनेल ही जरूरी होता है, एंड सेम video में 2 मिनट 23 सेकंड पर वो ये भी कहते हैं कि टाइटल से उतना फर्क नहीं पड़ता है। ब्रो सही बता रहा हूं, अगर तुम इस टिप को अप्लाई करते हो तो भूल जाओ व्यूज। एक अच्छे सीटीआर के लिए you want कि तुम्हारा टाइटल और थंबनेल दोनों मिलकर एक स्टोरी बनाए, वो क्यूरियोसिटी को जन्म दे एंड वो लोगों को इंट्रीगिंग लगे, तभी तुम्हारा सीटीआर बढ़ने वाला है, वरना बिल्कुल भी नहीं। ऐसे ही इस वीडियो में तो मनोज भाई ने हद ही कर दी। वीडियो का टाइटल है रुला दिया यार, एंड मनोज ने बताया कि यूट्यूब फॉरेन में क्रिएटर्स को यहाँ के कंपैरिजन में 10 से 20 गुना पैसे देता है एंड ये गलत है, सो यूट्यूब को इसे सही करना चाहिए। ब्रो इकोनॉमिक्स कुछ होती है, यूएसए में कंपनीज एड चलाने का ज्यादा पैसा देती हैं एंड इसीलिए क्रिएटर्स भी ज्यादा कमा पाते हैं। इंडिया में कंपनीज ही कम पे करती हैं तो क्रिएटर्स भी उतना नहीं कमा पाते। इसके अलावा भी कॉस्ट ऑफ लिविंग एक चीज होती है, यहाँ इनकम कम है तो खर्चे भी कम होते हैं, उधर इनकम ज्यादा है तो खर्चा भी उसी हिसाब से बढ़ जाता है। तो इसका क्या लॉजिक हुआ, इनकम यूएसए वाली दे दो पर खर्चे इंडिया वाले रहे। मनोज भाई ये ऑडियंस को मिसलीड करना हो जाता है एंड ऐसा कई बार होता है यार, यूट्यूब कुछ नई अपडेट्स देगा, मनोज भाई अपनी वीडियो में कुछ अलग ही बताने लग जाएंगे। वो कहते हैं स्पैम कमेंट्स गलत हैं, बट इसका प्रमोशन उन्हीं ने कर रखा है कि अगर तुम्हें सब्सक्राइबर चाहिए तो किसी भी क्रिएटर की वीडियो आते ही तुरंत अपने चैनल की लिंक उसके कमेंट सेक्शन में डाल देना। एंड वही हो रहा है यार, लाइक से ज्यादा कमेंट्स पॉसिबल है ये, तुम ही बताओ, जेन्युइन कमेंट्स ढूंढने से भी नहीं मिलते। एंड ये सभी चीजें अपनी जगह है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है manoj dey के खुद के कंटेंट में, पर कैसे बताता हूँ। ओके, सो थोड़ी देर पहले मैंने एक्सप्लेन किया कि manoj dey एक स्कैमर तो बिल्कुल भी नहीं है। अब मैं तुम्हें प्रूव करूंगा कि वो एक यूट्यूब गुरु भी नहीं है। My point is, YouTube पर ग्रो करने का बेसिक प्रिंसिपल तो सेम ही रहता है कि तुम्हारा कंटेंट में दम होना चाहिए, लोग उसे ज्यादा देर तक देखें एंड ज्यादा क्लिक भी करें। अब अगर कोई इंसान दूसरे यूट्यूबर्स को ग्रो होना सिखा रहा है तो we expect कि वो इवन खुद भी उसकी वीडियो ऐसी होंगी कि हम उसे ज्यादा देर तक देखेंगे एंड उस पर ज्यादा क्लिक भी करेंगे। अब अगर वो इंसान खुद ही ऐसा ना कर पाए तो क्या वो यूट्यूब गुरु बनने के लायक होगा? एंड यही आती है मनोज भाई के साथ प्रॉब्लम। एग्जाम्पल के लिए रिसेंटली तो मनोज ने अपने थंबनेल्स काफी सही कर लिए, बट उससे पहले कोई कह ही नहीं सकता था कि ये तीन मिलियन वाले चैनल के थंबनेल्स होंगे। ब्लू बैकग्राउंड के ऊपर ब्लू टेक्स्ट, थोड़ा टेक्स्ट राइट अलाइंड ऊपर की तरफ एंड फिर लेफ्ट में छोटा text. Important email for YouTubers इतना छोटा लिखकर फालतू स्ट्रोक लगाना कि वो दिखे ही ना, जबकि वो इजीली इसे दो लाइन में लिखकर विजिबल बना सकते थे। ये सभी चीजें शायद सबको समझ ना आए, बट जिसको भी यूट्यूब थंबनेल्स के बारे में पता है उसे पता होगा इनमें colour combination, alignment and hierarchy जैसी चीजें कंप्लीटली मिसिंग है जो कि प्रोफेशनल नहीं है। अब ऐसा कुछ थंबनेल्स में हो तो चलता है, बट ऑनेस्टली ज्यादातर थंबनेल्स ऐसे ही बनाए गए हैं। इसके बाद ऑलमोस्ट सभी वीडियोस के इंट्रो के बाद मनोज भाई जरूर कहते हैं वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Again if you know about audience retention तुम्हें पता होगा इससे ग्राफ में एक बड़ा सा डिप आएगा जिससे तुम्हारा टोटल रिटेंशन कम होगा। वहीं कुछ लोग वीडियो को बंद भी कर सकते हैं, दोनों का रिजल्ट एक ही होगा, कम व्यूज। इस सबसे बड़ी आराम से प्रूव हो जाता है कि हो सकता है मनोज भाई को नॉलेज बहुत हो but his content is quite mediocre. But सवाल यह है कि ऐसा कंटेंट होने के बाद भी उनके तीन मिलियन सब्सक्राइबर्स कैसे हो गए?
ओके, सो थोड़ी सी डीप बात बोलूंगा, समझने की कोशिश करना। जरूरी नहीं है जो खुद ग्रो हो चुका है वो तुम्हें भी ग्रो करवा सके। क्यों, क्या, कैसे ये बताने लगा तो video काफी ज्यादा डीप और कॉम्प्लेक्स हो जाएगी, तो that's for another day. अभी समझते हैं कि अगर मनोज भाई के कंटेंट में इतनी सारी गलतियां हैं तो उनके तीन मिलियन सब्सक्राइबर्स कैसे हो गए। वन और सबसे बड़ा रीजन है manoj dey ki story. Manoj केवल एक यूट्यूबर नहीं है बल्कि हजारों लोगों के लिए ही is a concept. जब एक इंसान जिसके पास रिकॉर्ड करने के लिए एक रूम तक नहीं था, आज वो हैरियर जैसी कार में घूमता है। मैं तो उससे रिलेट नहीं कर पाता because मैं उसकी टारगेट ऑडियंस ही नहीं हूं, बट जो टीयर टू और टीयर थ्री वाले लोग उसकी टारगेट ऑडियंस हैं उनके लिए he is an inspiration and I respect that. बिना रिसोर्सेज के इतने आगे आ पाना, रिसोर्सेज वाले लोगों से भी आगे निकल जाना इंस्पिरेशन है वो दोस्त। टू, जब manoj dey grow हुआ था उस टाइम माई स्मार्ट स्पोर्ट और कूल माइंड टेक जैसे कुछ गिने चुने चैनल्स ही थे एंड ऐसे में मनोज को कोई खास कॉम्पिटिशन भी नहीं मिला एंड राइट टाइमिंग की वजह से वो उस टाइम सही ग्रो हुआ। थ्री, इवन आज की डेट में वो कॉन्स्टेंटली कुछ ना कुछ करते ही रहता है जिससे उसके व्यूज बने रहते हैं। ऐसे टाइटल्स रखना जिससे लोगों को आइडिया ही ना लगे video में क्या होगा। अपनी पर्सनैलिटी के अराउंड खेलना, हिंदी टाइटल्स का यूज करना जिससे रीच ज्यादा से ज्यादा हो, कॉम्प्लेक्स स्ट्रेटजीज के बारे में बात ही ना करना, बस ऊपरी ऊपरी बातें करना ताकि टाइम पास करने वाले लोग भी उसे देखते रहें, ट्रेंड्स पर बात करना एंड और भी बहुत कुछ। My point is कि manoj dey ने मेहनत करी जिसको कि कोई डिनाई नहीं कर सकते। उसने इवन स्मार्ट वर्क भी करा एंड आज की डेट में भी कर रहा है, बट उसकी सक्सेस का एक काफी बड़ा क्रेडिट जाता है उसकी स्टोरी को। लोग उसे उसकी टिप्स के लिए नहीं देखते बल्कि लोगों को मनोज की स्टोरी पता है कि कैसे वो पहले उनके जैसा ही था, फिर उसने मेहनत करी, दिमाग लगाया एंड आज तीन मिलियन सब्सक्राइबर्स पर है। गारंटी है इस स्टोरी के बिना जहां वो आज है वहां वो हो ही नहीं सकता था। बेसिकली manoj dey अपने कंटेंट से ज्यादा अपनी स्टोरी को सेल करता है। वो एक वर्ड का काफी यूज करता है, मोटिवेशन, कि कैसे वो अपनी video से तुम्हें मोटिवेट करता है। एंड अगेन ये मोटिवेट करने के लिए manoj dey के पास है उसकी स्टोरी। अगर ये स्टोरी नहीं होती तो सारा मोटिवेशन चले जाता। अब I know इस video में तुम्हें बहुत कुछ बता चुका हूं, तो नेक्स्ट पार्ट में मैं बताता हूं कि इस video का कंक्लूजन क्या है। एंड मनोज भाई अगर आप इस video को देख रहे हो, जो कि I am hundred percent sure आप देख ही रहे होगे, तो आपके लिए भी एक one to one special message अगले ही पार्ट में होगा। तो let's begin. हर इंसान के कहीं ना कहीं पॉजिटिव्स होते हैं तो नेगेटिव भी होते हैं। As a YouTuber manoj dey तीन मिलियन सब्सक्राइबर्स पर ऐसे ही नहीं बैठा है, बल्कि उसे पता है कि अपनी ऑडियंस को कैसे पकड़ कर रखना है, कैसे टाइटल्स यूज करने हैं, कौन से टॉपिक्स पर बात करनी है, कैसे अपने चैनल पर नई ऑडियंस को लेकर आना है। बट इसके साथ मेरे ओपिनियन में जो अभी ग्रोथ रिलेटेड वीडियोस हैं उनमें जो इन्फॉर्मेशन है काफी सरफेस लेवल की होती है। कई बढ़िया वीडियोस भी हैं, अप्लाई करोगे तो ग्रो हो जाओगे, बट काफी ज्यादा वीडियोस में बिल्कुल ही गलत इन्फॉर्मेशन है। उसकी video की स्क्रिप्टिंग हो, एडिटिंग या प्रेजेंटेशन या इवन पुराने वाले थंबनेल्स, देखकर ऐसा लगता ही नहीं है कि ये सब चीजें तीन मिलियन सब्सक्राइबर्स वाली चैनल की हैं। Although I agree he is trying to improve, जो कि काफी बढ़िया चीज है, बट मेरे ओपिनियन में अगर तुम मनोज भाई से रिलेट करते हो तो उनके video से तुम मोटिवेट तो हो सकते हो, बट तुम्हें यूट्यूब ग्रोथ के बारे में वहां डीप इंफॉर्मेशन तो नहीं ही मिलने वाली है, तो चॉइस is yours. अब मनोज भाई के लिए एक मैसेज। और भाई कैसे हो, कुछ साल से यूट्यूब को स्टडी कर रहा हूँ, लगा कि आपको कुछ फीडबैक दे सकता हूँ तो बस वही कर रहा हूँ। मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि तुम्हें यूट्यूब की काफी नॉलेज है, बट क्या वो नॉलेज तुम्हारे कंटेंट में झलकती है?
नहीं। तो क्या किया जाए? तुम्हारी एक बिहाइंड the scene वाली वीडियो देखी थी, मुझे भी फेस कैम शुरू करना था तो उससे पता चला कि शूट कैसे किया जाए। वीडियो काफी काम की थी। तुम्हारी वीडियो देखूं ना देखूं, हर वीडियो के टाइटल और थंबनेल जरूर देखता हूं, क्योंकि तुम्हें पता है कि ऑडियंस को ग्रैब कैसे करना है। वेग टाइटल्स यूज करना, हिंदी का ज्यादा यूज करके ऐसे टाइटल्स लिखना जिससे क्यूरियोसिटी बनी रहे। बस एक काम करना, कॉपी पेन लेकर बैठना और जरा खुद भी देखना कि तुम कौन सी स्ट्रेटजीज यूज करते हो जिससे ग्रो हो रहे हो। फिर दस मिनट में ऐसे ही वीडियो मत बना देना, उसी कॉपी में चार छह पॉइंट्स लिखना एंड फिर उन्हें एक्सप्लेन करना। इससे शायद तफरी काटने वाले लोग वीडियो ना देखे तो व्यूज थोड़े कम आए, पर जो देखेगा वो तुम्हें सही में अपना गुरु मानेगा, उसके मन में तुम्हारी इज्जत नेक्स्ट लेवल होने वाली है। ऐसे ही तुम्हारी काफी वीडियो सर्च में भी रैंक करती है। बस ये बोलकर मत चले जाओ कि ऐसी अच्छा करो, ये करो, वो करो एंड तुम्हारी वीडियोस रैंक करेंगी, क्योंकि ये केवल पांच से दस परसेंट सच है। सच तो ये है तुमने टॉपिक सही चूज किया, तुमने इंट्रो अच्छा बनाया, तुमने अपनी ब्रांड वैल्यू ऐसी बनाई है कि टाइटल थंबनेल बेकार होने पर भी लोग उस पर क्लिक करते हैं। तो देखो जिन वीडियोस पर ज्यादा व्यूज आ रहे हैं उनमें क्या अच्छा था, ऑडियंस को वो चीज सिखाओ। जब तुम ऐसा करोगे तब मैं सही में कहूंगा you are actually the number one tips channel in India. तब तक ये केवल नंबर्स का एक झूठ है, सच नहीं।